ग्लिम्सेज ऑफ इंडिया ए बेकर फ्रॉम गोवा बाई लूश्यो रोड डिग्ज ने लिखा है आज हम इसकी सम्मरी करने वाले हैं यह लेशन पूर्टगालियों और उनके ब्रेड के टुकड़ों के बारे में लोगों के प्यार को बताता है बेकर गोवा में अभी भी एगजिस्ट करते हैं वो अभी भी गोवा में हैं उन्हें पैडर के नाम से जाना जाता है दे विजिट ट्वाइफ डेली वे दिन में दो बार विजिट करते हैं आते हैं इन दा मोर्निंग एक सुबह आते हैं और रिटर्निंग आफ्टर एंटिंग देर बास्केट और वापिस जाते हुए जब उनकी टोकरी खाली हो जाती है तब वो आते हैं दा जिंगलिंग थर्ड साउंड और बेकर्स बेंबू स्टाफ बेकर्स के बास के डंडे की जिंगलिंग थंड आवाज वेक्स अफ्ट दा चिल्डरन बच्चों को निंग से जगा देती है दा चिल्डरन रन ट्वर्ड देर फ्रेंड तो गेट स्पेशल स्वीट ब्रेड बैंगल्स बच्चे विशेश मीठी ब्रेड से बनी हुई चूडियों को पाने के लिए अपने दोस्त की और दोड़ते हैं वे उन्हें दांतों को सास किये बिना ही खाते हैं इन हाउजिज the bread lobs are collected by some paskin और bastian the maid servant of the house घरों में ब्रेड को लेने का काम bastian या paskin दोड़ा किया जाता है यह जिनको हम maid servant घर की maid servant भी बोलते हैं वो इन ब्रेड को बेकर सेल लेती हैं स्वीट ब्रेड कोल्ड बॉल इज एन इंसेपरेबल पार्ट ओफ विलेज पार्टिज और फेस्टिवल्स मिठे ब्रेड जिनको बॉल भी का जाता है वे गाउं की पार्टिज और उनकी फेस्टिवल का एक कभी ना अलग होने वाला हिस्सा है केक और बॉल नियास सेलिब्रेशन के लिए बहुत जरूरी होते हैं बेकर्स की ड्रेस को कभाई बोलते हैं इन दा एंड ओफ दा मन्थ बेकर्स कलेक्ट दा बिल्स रिकोड़ेड सम्वेर ओन वाल इन पैंसिल वे पैंसिल से किसी दिवार पर लिखे हुए अपने हिसाब किताब को लेने के लिए महीने के अंत में आते हैं बेकर्स लीड ए वेरी प्रोस्परस एंड हैपी लाइफ विद जैक फूरूट लाइक फीजकल एपिरियंस बेकर्स जैक फूरूट की तरह मोटे दिखते हुए एक खुसाल और स्मिर्थ जीवन जीते हैं पहला क्वेस्चन है वे पुराने अच्छे पूर्टगाली दिनों के शोकीन है वे पुर्टगालियों के शोकीन है वे पुर्टगालियों के परसिद ब्रेड के टुकडों के शोकीन है Is bread making still popular in Goa? क्या bread banana आज भी गोवा में famous है, popular है, परसिद है? How do you know तुमें ये बात कैसे पता है? Yes, हाँ, bread making is still popular in Goa Bread banana गोवा में अभी भी popular है We know it as those furnaces, mixtures, moulders and bakers still exist हम जानते हैं क्योंकि वे भटिया, वे mixtures, वे moulders और बेकर अभी भी गोवा में रहते हैं What is the baker called? Baker को क्या कहकर पुकारा जाता है? The baker is called as pedder Baker को pedder कहकर बुलाया जाता है When would the baker come every day? Baker हर रोज कब आते हैं Why did the children run to meet him? बच्चे क्यों दोड कर उन्हें मिलने के लिए जाते थे? They used to come in the morning, then again in returning after emptying their basket वे सुबह आने के आदी थे और उसके बाद वो तब दुबारा जब वो वापिस अपनी टोकरियों को खाली करकर लोट रहे होते थे तब आते थे The children ran for getting sweet bread bangles बच्चे दोड कर मीठी ब्रेड से बनी हुई चूडियों को लेने के लिए जाते थे What did baker wear in the Portuguese days? पुर्दगालियों के समय में बेकर क्या पहनते थे? In the Portuguese days, they wore a single piece long frock reaching down to their knees known as कबाई पुर्दगालियों के समय में वे एक piece से बने हुए लंबी frock को पहनते थे जो की उनके घुटनों तक पहुँचती थी और इनको कबाई भी का जाता था Second question is, What did the bakers wear when the author was young? जब लेखक छोटा था तब बेकर क्या पहनते थे? When the author was young, they put on a shirt and trousers shorter than full length but longer than half pants जब लेखक छोटा था तब बेकर्स एक shirt और pant पहनते थे जो की full length की ना होकर छोटी होती थी प्रन्तु half pants से लंबी होती थी Who invites the comment, He is dressed like a pedder Why? किन लोगों को ऐसा का जाता था कि उसने एक pedder की तरह द्रेस पहनी हुई है Why? ऐसा क्यों का जाता है? Anyone who wears a half pants which reaches just below the knees invites the comment that he is dressed like a pedder कोई भी जिसने एक half pants पहनी हुई है जो की उसके घुटनों के नीचे तक पहुचती है ऐसे व्यक्ति के बारे में ये कहा जाता है कि उसने pedder की तरह द्रेस पहनी हुई है Because such a pant is a traditional dress used by the pedders क्योंकि इस तरह की pant pedders द्वारा प्रमप्रागत ड्रेस के रूप में इस्तमाल की जाती है Where were the monthly account of bakers recorded? Bakers का महिने का हिसाब किताब कहा लिखा जाता था? It was recorded on some wall in pencil यह pencil से किसी दिवार पर लिखा जाता था What does a jackfruit-like appearance mean? Jackfruit की trend दिखाई देने का क्या मतलब है? It means to have a fat body-like appearance इसका मतलब एक मोटे की तरह देखना होता है Is bread an important part of gone life? How do you know this? क्या bread gone life का एक महतोपुरन भाग है How do you know this? तुमें ये बात कैसे पता है? Yes, it is an important part of gone life How do you know this? तुमें ये बात कैसे पता है? We know this as without bread एक पार्टी लूजिज इस अट्रेक्शन हमें पता है क्योंकि बिना bread के पार्टी अपना आकर्षन खो देती है चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकोन को दबाएं लाइक करें कमेंट और शेयर करें